Most welcome my friend again अपने चैनल पे फिर से हम आप सभी का स्वागत करते हैं। और इस चैनल में जैसे कि हम रोज़ डेली न्यूज़ अपडेट्स करते हैं वैसे आज फिर करते हैं। आज थोड़ा लेट है न्यूज़ अपडेट, फिर हम स्टार्ट करते हैं। एफडीए द्वारा एक अप्रूवल दिया गया है जाकर अपने अपने सलाइवा को अपने होम पर ही एक अपने नज़दीक के सेंटर्स या कोविड नाइन्टीन का जो आपके हेल्थ सेंटर होगा वहाँ से करके टेस्ट का। जब से ये एक स्क्रिप्ट आई है कि डायरेक्टली आप अपने क्विक रिजल्ट होता है चार घंटे में आप उस चीज़ को पॉजिटिव पा सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव या नेगेटिव। इससे एक सबसे बड़ी चीज़ फ़ायदा होगा कि हमें अपने आसपास के एरिया में पता लग जाएगा कि इसका स्प्रेड कितना, कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस आसपास है या नहीं है। एक जो र्यूमर्स है या एक डरावना है वो डर नहीं रहेगा। That's good step by FDA और इस चीज़ को हम सबको करना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ में हम आते हैं जाकर एनआईएच ने एक ट्रायल स्टार्ट किया है, रेमडेसिविर कम्बिनेशन किया है एक anti inflammatory drugs baricitinib for the COVID nineteen के अगेंस्ट में। इससे ये होगा कि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स है उतना ज़्यादा हमारी बॉडी सेल्स को इम्यूनोलॉजिकली एक्टिवेट करेगी और रेमडेसिविर जो काम करती है उसका कम्बिनेशन है, जैसे कॉकटेल के बारे में याद होगा, दोनों एक साथ काम करेंगे तो इससे इनइफेक्टिविटी जो सेल्स की होती है वो कम होगी और इफेक्टिविटी ज़्यादा होगी। अब आने वाले टाइम में देखते हैं इसका सक्सेसफुल होता है या नहीं होता है इस चीज़ को। एंड द स्टडी में ये पाया गया जाकर कि जो कोविड नाइन्टीन के रिकवर जो पेशेंट्स हैं उनमें कोरोना वायरस एंटीबॉडीज़ डेवलप हो रही है, हो गई है। तो एक चीज़ से मान सकते हैं ये एक है हार्ड इम्यूनिटी डेवलपमेंट हो रहा है उन सभी पेशेंट में जो एक बार इन्फेक्ट हो रहे हैं और रिकवर हो जा रहे हैं कोरोना वायरस से। तो आने वाले टाइम में पता है कितना सक्सेसफुल है या नहीं है, क्योंकि हार्ड इम्यूनिटी डेवलपमेंट होने से हमारी बॉडी सेल्स खुद भी फाइटिंग मोड में आ जाएगी कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में। हमें कोई और ड्रग्स की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि हमारी इम्यून सेल्स जो कि अभी इस वायरस के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं कैसे अवॉइड करना है, अब नहीं, अगर हार्ड इम्यूनिटी डेवलप होती तो वो they know the virus structurally. अब यूएसए ने जो बहुत ज़्यादा रूमर्स फैला हुआ था, बहुत ज़्यादा डोनाल्ड ट्रम्प ने hydroxychloroquine के बारे में इंडिया से और वो मीडिया में हाइप क्रिएट कर रखा था। वहाँ एक एक्सपेरिमेंटल ट्रायल्स हुआ चौदह सौ पेशेंटों में, वहाँ पे ये पाया गया ये टोटली फेल हुई है, उसका सक्सेसफुल रेट कहीं नहीं है। तो आप इस जान लीजिए hydroxychloroquine अभी जो चौदह सौ में यूएस में पूरी तरह से फेल हुई है, इसका कोई इफेक्टिवली रोल्स एक्टिव नहीं है कोविड नाइन्टीन पेशेंट के अगेंस्ट में। अब आने वाले टाइम में इसका क्या यूज़ होता है क्या नहीं यूज़ होता है वो भी कुछ दिनों में पता लग जाएगा कि ये यूज़ की जाएगी ड्रग्स और नहीं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने इसको काफ़ी हाइप किया था कुछ अपने मीडिया हाउसेस के थ्रू, कुछ अपने अपने जो लेक्चर देते हैं या ट्वीट करते हैं उसमें इंडिया को भी इसमें घसीटा था। अब रिजल्ट सामने है, there is nothing to worry about this drugs because this drug is not effectively against the COVID nineteen viruses, totally fail है और इससे और भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, हम लोग जानते हैं।
गूगल ने एक और न्यूज़ में ये अपडेट किया है कि सभी लोगों को मैक्सिमम ट्राई करना होगा 2021 तक अपने घर से ही होम वर्क करने के लिए, वर्क फ्रॉम होम्स करने के, क्योंकि पेंडेमिक डिसीज है, जब तक वैक्सीन्स नहीं आती या कोई ऐसा सिस्टमेटिकली हमें ड्रग्स या मेडिसिन नहीं आ जाती कि हम इस चीज़ को अवॉइड कर सकें या इसके अगेंस्ट में हेल्प कर सकें कि अपने आप को इम्यूनाइज कर सकें, तो हमें अपने आप को बचाना होगा इस टाइप की पेंडेमिक डिसीज से, तो अपने वर्क फ्रॉम होम। अब आते हैं अपनी कोरोना सेक्शंस में। यहाँ पे आप देख सकते हैं 40 लाख के ऊपर कोरोना केसेस पूरे वर्ल्ड में इंक्रीज कर चुके हैं। डेथ दो लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड्स के ऊपर इंक्रीज कर चुकी हैं। रिकवर भी थर्टीन तेरह लाख के आसपास हो चुके हैं। और आप देख सकते हैं क्लोजेस केसेस में अगर हम देखें सोलह लाख बावन हज़ार क्लोज केस हो चुके हैं, जिनमें दो लाख पचहत्तर हज़ार हट चुके हैं। मतलब अभी हमारे पास अगर 40 लाख हैं, 16 लाख बंद हो चुके हैं, तो 24 लाख के आसपास पेशेंट अभी भी हैं इस सिस्टम में। तो आने वाले टाइम में देखते हैं क्या होता है। इंडिया में चलते हैं, इंडिया का रेस देखते हैं। अब इंडिया में आप देख लीजिए उनसठ हज़ार छः सौ इतने हो गए, 1900 के आसपास डेथ हो चुकी है, मतलब 2000 अप्रॉक्सीमेटली। तो पिछले कुछ दिनों में सिर्फ 5 दिनों में 18,000 केसेस बढ़े हैं। आप समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा सीवियरिटी बढ़ती जा रही है इंडिया में, लोगों को ध्यान देना पड़ेगा। और 500 से ऊपर डेथ, सिर्फ 5 दिन का ये रिपोर्ट है जो 18,000 का बढ़ा हुआ है, तो आप बी केयरफुल। अब आप देख सकते हैं इंडिया में पिछले 2 दिन में 8 को 7 को रेशियो बढ़ता हुआ, फिर अगर 6 में जाते हैं अगले 2 दिन में देखते हैं तो यहाँ पर देखते हैं और, और एक दिन जाते हैं, तो कुल मिलाकर जो हमने 5 दिन का टारगेट बोला था आप लोगों को, 18,000 न्यू केस ऐड हुए हैं और मोर देन 500 डेथ हुई है। तो आप सोच सकते हैं कि सीवियरिटी इंडिया में बढ़ रही है और इंडिया में लॉकडाउन भी ओपन हो चुका है कुछ क्षेत्रों में, वैसे वो भी नॉर्मल टाइप का है। तो आने वाले टाइम में इससे भी ज़्यादा भयावह स्थिति हो सकती है। तो अपने आप को secure, safe and lifestyle change करके, क्योंकि गवर्नमेंट कितने दिन तक किसी चीज़ को रोकेगी, इकोनॉमिक की बहुत प्रॉब्लम है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, तो ये सब चीज़ें खोलनी पड़ेंगी क्योंकि देश चलाना है, घर चलाना है, किसी की ज़िंदगी बचानी है। बाकी अब आप लोगों को समझना होगा कैसे एक सिस्टम को चलना है, अपनी लाइफ को चलाना है, safe, secure, always make distancing, social distancing. इस पेपर में डिटेल में जाती हैं तो जो कॉम्बिनेशन किया गया था इसमें एच एच I we drugs हैं, एंटीवायरल ड्रग्स का एक कॉकटेल्स तैयार करते हैं ड्रग्स का, और 1 वीक बॉडी तैयार करते हैं या इनको 12 दिन के लिए बॉडी सेल्स में एक्सपेरिमेंटली यूज़ किया जाता है। और ये पेपर लैंसेट में पब्लिश हुआ है और वहाँ पर ये सारे सिम्टम्स या जो भी रिकवरी है डिटेल्स में बताया गया है जाकर कि कैसे कैसे वायरस पार्टिकल बॉडी सेल्स के अंदर धीरे धीरे डाउन होने लगते हैं। क्योंकि जो इंटरफेरॉन बीटा वन बी है, ये इम्यून सेल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है हमारी बॉडी सेल्स के इम्यून को स्ट्रॉन्ग करने में या एक्टिवेशन करने के लिए। अब इन सारी ड्रग्स का अगर हम एच I we drugs की हैं, कम्बो है जो लेफ्नोवायर या रेटनोवायर का यूज करते हैं, वो इफेक्टिवली यूज़ नहीं हो पा रही थी कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में, तो इनका एक कम्बिनेशन बनाया गया स्क्लेरोसिस ड्रग्स के साथ प्लस एच I we drugs का एक कॉकटेल तैयार करके इंस्टीट्यूट में डाला गया बॉडी सेल्स में। फिर अब देखते हैं इनका क्या इफेक्टिवली रोल होता है। वैसे इंस्टीट्यूट ने बोला है कि उतना इफेक्टिव है या नहीं। अब आते हैं अपने रिसर्च सेक्शन में, वहाँ पे एक हांगकांग में ये न्यूज़ है या ये एक प्रकार के साइंटिफिकली प्रूफ इन्होंने शो किया है कि जो ड्रग्स होती है स्क्लेरोसिस के अगेंस्ट में उसको यूज़ करें अगर कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में तो काफ़ी तेज़ी से रिकवरी होती है। एक्चुअली में ये ड्रग्स काम क्या करती है, इम्यून सेल्स जो होती है इंटरफेरॉन बीटा सेल्स, इनको बूस्टअप करती है अगेंस्ट द फाइटिंग या against the activation of the immune cells को। जो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट हैं वहाँ पे बूस्टअप इम्यून सेल्स को करती ताकि वो इसके अगेंस्ट में फाइट कर सके। अब आने वाले टाइम में देखते हैं ये जो कोविड नाइन्टीन है उसमें और इंटरफेरॉन बीटा सेल्स में रिसर्च के द्वारा क्या पता लगता है किस सेल्स को कितना बूस्टअप करती है जिससे कि इतनी ज़्यादा रिकवरी हांगकांग में हो रही। वैसे हम चाइना पे इतना विश्वास नहीं कर सकते, फिर भी we need to be understand, we need to go for the research on these type of cells, what they are doing within the body cells. तो we need to use this sclerosis drugs. और रिसर्च से ये है कि अभी वेट किया जाएगा, इनका जो भी कम्बिनेशन है या कॉकटेल करके यूटिलाइज किया जा रहा है बॉडी सेल्स में, how can immune system को स्ट्रांगली एक्टिवेट करती है या और अगर ये सेल्स को एक्टिवेट करती है और हमारे ऑर्गन्स को कोई डैमेज ना करे या लंग्स को या किसी भी टाइप के बॉडी सेल्स को, क्योंकि बहुत से इम्यूनोलॉजिकली प्रॉब्लम्स होती है, कंप्रोमाइज्ड पेशेंट भी होते हैं इम्यूनो कंप्रोमाइज, उनको ना इफेक्टिवली काम करे कि उनके बॉडी सेल्स को डिजनरेट करे। तो ये आने वाले टाइम में रिसर्च पब्लिश करेगा जाकर क्या है इफेक्टिवली या नहीं। वैसे ये इंटरफेरॉन जो होती है बीटा इंटरफेरॉन प्लस एचआईवी जो ड्रग्स की हैं, रेमडेसिविर बोलो, इनका एक कॉकटेल्स काफ़ी सक्सेसफुल है। आने वाले टाइम में इनका कितना इफेक्टिव होगा ये पता लगेगा, क्योंकि ऑलरेडी हम जानते हैं इंटरफेरॉन्स का कितना इफेक्टिवली सार्स और मार्स में ये टेस्ट करके हम लोग ऑलरेडी जान चुके थे। अब इंटरफेरॉन के साथ इनका कॉम्बिनेशनली कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में क्या होता है ये आने वाले टाइम में पता लगेगा। Hope you like and enjoy this paper also. दोस्तों अब आते हैं अपने लास्ट सेक्शन में, स्कॉलरशिप सीरीज सेक्शन में। यहाँ पे हम आपको 21 स्कॉलरशिप बताएंगे जो फुली फंडेड हैं आने वाले 2021 के सीरीज में। आप इन चीज़ों को डायरेक्टली वेबसाइट में जाइए और सर्च कीजिए, जो आपके रिक्वायर्ड में जो आप जाना चाहते हैं वहाँ पर इन सारी वेबसाइट को एक एक करके देखिए। अगर आप एलिजिबल हैं तो वहाँ अप्लाई कीजिए और अपनी fully funded means fully funded, you are nothing to pay, zero fees. आप अपनी जिस तरीके से ऑनलाइन सारी एप्लीकेबल है, चाहे फुल ब्राइट हो यूनाइटेड किंगडम या यूएसए की, चिविंग वो यूनाइटेड किंगडम की, कॉमनवेल्थ का यूनाइटेड किंगडम की, डेड डेड फेलोशिप जर्मनी की, ए ए एस यानी कि एडलेड वाली ऑस्ट्रेलिया की है, ये है जाकर C S C Chinese scholarship है, टर्की की स्कॉलरशिप है, रशियन स्कॉलरशिप, आयरलैंड की, हॉलैंड की, मैक्सिको की, येल की, एक्सपोर्ट की, कोरियन की, स्विट्जरलैंड की, सिवांजन scholarship, Singapore, Taiwan, Canada, Poland, Netherland, ये सारी 21 स्कॉलरशिप आपको फुली फंडेड है। आप इनको एक एक करके देख सकते हैं। Thank you so much for watching my video.